So yo what's up guys, how are you guys, welcome back to our channel And guys, I am going to tell you guys in this video Now this Mahindra X-UV 700 Cup, which is the police version How can you install it in the game And the installation process is very complicated So if you install it, then you should see it from the beginning I have told you everything How can you install it in this mode And in this case, you get unique features You get wide wheels, Indian flag, BJP flag And working police lights So guys, now we've come to the installation step And these steps are very important I am very stressed about it And in your game, it will not be installed in the game So please, check these steps So let's check these steps I am going to openiv install and you can also come to openiv So let's check these steps And it will not be replaced And it will be very easy to do So I will suggest you Now go to the police 4 and go to the files And go to the files And go to the files And these 3 files guys, just drag and drop कर लियूब गूप कर देना है Yes, I do not find that जीन से मैं रिनेम कर देता और आओ अप कर देना है और आपको अगर मैं यहां पे खोल के दिखाऊ तो आप देख सकतो हमारी कार तो successfully यहां पे इंपोर्ट हो चुकी है वर गाइस हमारा जो फ्लैग है और जो हमारी पुलिस लाइड से उनमें टेक्शर नहीं आया तो यही इन ही टेक्शर की गाइस में बात कर रहा था तो इन टेक्शर को लाने के लिए पर आपको उस टेक्शर वाले फोल्डर में जाना है और इस पुलिस4.ytd को उपन कर लेना है एडिट पर जाके आप इसे उपन कर सकते हो अगर आपसे कोई भी एस टेप आपको नहीं समझे आ रहा है तो आप हमारा डिस्कॉर्ट सर्वर जॉइन करो या मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करो आइड आपके स्क्रीन पर दिख कर लेना है तो जब आपका यह सेव हो जाएगा तो आप पुलिस 4 में आकर देख सकते हो हमारी जो पुलिस लाइट से उनमें टेक्शर आ गया है गेम में और बेटर तही किस आएगा यहां पर भी आपका दिख रहा है उसके बाद आपको सेलेक करना है कि आपको आपके गेम के भी दिखा दे रहा है यहां पर भी देख सकते हो फ्लाइग अंडर्सकोर आर्पियम यह बहुत जादा बहुत जादा इंपोर्टेंट स्टेफ है वर्ना आपके गेम में फ्लाइग वर्क नहीं करेगा फिर आपको पुलिस 4 में फिर से आना है एडिट में जाना है यहां आपको जस्ट इसे इंपोर्ट कर लेना है यहां पर इसे सेफ कर लेना और यहां पर गईज अब आप अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हो इंडियन फ्लाइग वह आ चुक है यहां पर आपको उतना हाई क्वालिटी में नहीं देख रहा होगा पर गेम में बहुत हा तो कई अभी फिलार आप देख सकते हूं मैं गेम में आ चुका हूं और यहां पर इन्हें साइट करते हैं अब आपको बहुत जादे इंपोर्टन स्टेप है तो आपको अपना मेन्यू ट्रेनर ओपन करना है वहिकल वहिकल उप्शन्स में जाना है वहिकल स्पॉनर में जाना है यहां पर इंपूर्ट मॉडल में आपको डालना है पुलिस फोर्ड जैसे यह आप डालोगे तो आप देख सकते हूं महारी जो कार है वो यहां पर आचुकी है अब guys आपको अगर flag लाना है अगर front में आपको number plate लाना है तो आपको वही कल options में जाना है menu customs में जाना है और नीचे में guys आप जा के थोड़ा सा extras guys आपको दिखेगा उस extras में guys आप इन्हें add कर सकते हो और यहाँ पर guys आप देख सकते हो मैं पहले तो मोशन बलर को बंद कर लाता हूँ and अब guys आप देख सकते हो हमारी जो car है वो perfectly यहाँ पर spawn हो चुकी है इसमें guys आपको सब को जो जो important होता है आपको guys आप अगर e दबाएंगे अपने keyboard में तो आपकी यहाँ पर police light भी on हो जाएगी and मैं guys आपको recommend करूँगा कि अगर आप इस car mode को use कर रहे है तो आप एक add-on wheel का mode install कर ले and उससे guys आप अपने wheels को change कर ले जब guys आप अपने wheels को change करेंगे तो आपकी जो car की look है वो और भी ज्यादा अच्छी लगेगी and मैं personally guys यह वाले wheels को use करता हूँ तो मैं guys personally यह वाले wheels को use करता हूँ अपने videos में and आप देख सकते हो इसमें आपको कोई भी वीस्ट आंसर वगरा का use नहीं करना पर एगा अपने wheels को wide करने के लिए यह permanently wide है and इसमें आपको guys बहुत कुछ मिलता है जो आपने अगर मेरा stock वाला mode नहीं इसका install के है तो आप इसका stock वाला mode भी install कर सकते हो and guys अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें guys आपकी सारी windows वगरा भी black हो जाती है तो इसमें guys आपको बहुत कुछ मिलता है आपको guys just explore करना है and यहाँ पर मैं अपनी number plate भी लगा लता हूँ and आप देख सकते हो अब जो हमारी car की look आ रही है वो काफी जादा ही अच्छी आ रही है मतलब एकदम wide वाले wheels मैंने इसमें लगा दिया Indian flag मैंने इसमें लगा दिया पुलिस light लगा दि तो और guys इसमें आपको क्या ही चाहिए तो मैं guys यहाँ से आपसे next video में मिलूँगा आप इस video को अपसे पूरा देखो and आपको guys आगे password मिलेगा तो password के लिए guys आपको पूरा video देख नहीं होगा तो मैं guys आपसे मिलता हूँ next video में तब तक के लिए thanks for watching झाल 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 झाल